Hello everyone, welcome to class series. और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है find the ratio of 10 kg to 200 grams. सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन के अंदर क्या बोला है, फाइंड। क्या फाइंड करना है अपन को, रेशियो फाइंड करना है किनके बीच में, 10 kg to 200 grams. मैं एक बार आंसर में लिखता हूँ, 10 kg to 200 grams का अपन को रेशियो फाइंड करना है। अब ये फर्स्ट क्वांटिटी सेकंड क्वांटिटी दो, दोनों क्वांटिटी हो गई। अब ध्यान रखना है जब भी अपन को रेशियो फाइंड आउट करना है तो both the quantities should be in the same unit. Unit कैसे होगा, एक तो केजी के अंदर दे रखा है और एक ग्राम्स के अंदर दे रखा है, तो अपन रेशियो फाइंड आउट नहीं कर सकते। तो अपन क्या करेंगे, टेन के जी को ग्राम्स के अंदर कन्वर्ट करेंगे, फिर दोनों, अ, ग्राम्स ग्राम्स में हो जाएंगे, हम उसका रेशियो इजीली फाइंड आउट कर पाएंगे। अपन को पता होगा वन के जी के अंदर कितने ग्राम्स होते हैं, वन थाउजेंड ग्राम्स होते हैं। पहले इसको कन्वर्ट करते हैं, अगर वन के जी के अंदर वन थाउजेंड ग्राम्स होते हैं तो फिर टेन के जी के अंदर कितने ग्राम्स होंगे, टेन इंटू वन थाउजेंड ग्राम्स, तो कितना हो जाएगा, टेन थाउजेंड ग्राम्स हो जाएगा। तो बेसिकली अपन ने टेन के जी को ग्राम्स के अंदर कन्वर्ट कर दिया, कितना हो गया टेन थाउजेंड ग्राम्स, और ये, ये ऑलरेडी ग्राम्स में है टू हंड्रेड ग्राम्स। तो अपन अभी अपन इन दोनों का रेशियो फाइंड आउट करेंगे। तो ये बेसिकली कैसे हो जाएगा, ये हो जाएगा therefore ratio is equals to, जो कि टेन के जी पहले दे रखा है तो ये न्यूमरेटर में आ जाएगा ten thousand divided by, uh, two hundred, बाद में दे रखा है तो ये डिनोमिनेटर में आ जाएगा, ठीक है। और ten thousand divide by two hundred, simplify करते हैं इसको, तो देखो जीरो जीरो गेट्स कैंसिल, क्या बचा hundred divide by two, two one ज़ा टू, टू फिफ्टी ज़ा, अ, हंड्रेड, तो फिर क्या मिला फिफ्टी डिवाइड बाय वन मिला। क्या ये fraction fifty divided by, I mean क्या ये fraction fifty divide by one further divisible है, नहीं है। तो अपन को बेसिकली रेशियो, अप-, अपने रेशियो की क्या वैल्यू मिलेगी, फिफ्टी इज टू वन, ठीक है। So this is your answer.